हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है Soyab Bloch और आप देख रहे हैं Soyab tech. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को ए टू जेड पेंटिंग यानी कि कलर करने की सारी जानकारी दूंगा, यानी कि स्टार्ट से लेके आखिरी तक आपको कौन सी चीज़ मारनी है, अस्तर, प्राइमर, लापी, सारी जानकारी दूंगा। तो आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहिए। अगर दोस्तों वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए दोस्तों मेरे वीडियो। तो चलो वीडियो फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो आप लोग सबसे पहले हमारा रूम देख सकते हो, जो चूने का प्लास्टर किया हुआ है, जिस पर चूने और सीमेंट का, उसके ऊपर हम लोग ये वाटर पेपर मारेंगे, रैंक पेपर भी इसको कहते हैं। तो आप लोग कौन से नंबर का मारोगे, 150 नंबर का आपको रैंक पेपर मारना है और अच्छी तरह से आपको दीवार पे सारी जगह पर मार देना है। आपकी जितनी भी दीवार है सारी सीमेंट या फिर एक्स्ट्रा कचरा जो भी है उसको अच्छी तरह से घिसाई कर कर रगड़ाई करनी है, यानी कि आप घिसाई भी बोल सकते हो या फिर रगड़ाई भी बोल सकते हो। दोस्तों मैं गुजरात के राजकोट शहर से हूँ, इसलिए आपको मेरी हिंदी में थोड़ी बहुत गुजराती मिक्स मिलेगी। तो जैसे ही आप लोगों को घिसाई आपकी कंप्लीट हो जाएगी, इसके बाद आप लोगों को उस पर प्राइमर लगाना है दोस्तों। हाँ दोस्तों, आपको उसके ऊपर प्राइमर लगाना है। प्राइमर आपको हमेशा ऑयल बेज यानी कि सीमेंट प्राइमर लेना है, जो इंटीरियर सीमेंट प्राइमर हमारा आ रहा है वही लेना है, और उसमें भी आपको ऑयल बेज प्राइमर लेना है। आप लोग देख सकते हो ये मेरे पास डुलक्स कंपनी का प्राइमर है। पार्टी जो भी यहाँ पर माल लेके आई थी, मैं वही माल यूज़ कर कर आपको पूरा जानकारी दूंगा। सबसे पहले हमारे ने डेढ़ सौ नंबर के वाटर पेपर से घिसाई की, इसके बाद हम लोग ये प्राइमर मिक्स कर कर मारेंगे। तो प्राइमर का डब्बा है ये मैं खोल लेता हूँ, और प्राइमर में आप टर्पिटर मिक्स करके मारे या फिर मिट्टी का तेल, दोनों में से कोई भी ले सकते हो। आपको एक लीटर में 300 सौ एम एल मिट्टी का तेल ऐड करना है और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर कर आपको दीवार पर अप्लाई कर देना है दोस्तों। दीवार पर अप्लाई करने के बाद आपको कम से कम 12 घंटे उसको छोड़ देना है। आप लोग देख सकते हो कि हमारा प्राइमर में ये ऊपर ऊपर लगा रहा हो, आप लोग देख रहे हो वाइट कलर का आप लोग को दिख रहा होगा प्राइमर, और नीचे हमारा जो काला है वो ये वो सिर्फ घिसा हुआ है। तो मैं भी आपको मार के दिखाऊंगा, तो वीडियो काफ़ी लंबी बन जाएगी। मैं आपको थोड़ा थोड़ा प्रोसेसिंग सारी जानकारी दूंगा और कितना खर्चा आएगा ये भी बताऊंगा कि एक रूम कलर करने में आपको कितनी मजदूरी, कितना माल जाएगा, सारी जानकारी मैं आपको मिल जाएगी। आप कॉन्ट्रैक्टर को क्या भाव पर दे सकते हो। तो प्राइमर लगने के बाद हम लोग चौक मिट्टी लापी बनाकर उस पर अप्लाई करेंगे, ताकि जो हमारी दीवार की फिनिशिंग है वो एकदम जीरो फिनिशिंग हो जाए, यानी कि एकदम कांच की माफिक बन जाए। तो उसके लिए आपको तीन चीज़ की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। सबसे पहले चौक पाउडर चाहिए, उसके बाद एक लीटर वार्निश चाहिए और उसके बाद एक लीटर एनिमल पेंट यानी कि ऑयल पेंट आपको एक लीटर चाहिए। ये 20 केजी के लिए है। आप अगर 10 केजी बना रहे हो तो सारी चीज़ें 50-50% कर दीजिए।
मैं तो बीस के जी बनाने वाला हूँ, इसलिए मैंने फुल माल लिया है। तो दोस्तों हम लोग फटाफट बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं आपको फटाफट बना के दिखा रहा हूँ। मैंने इस पर वीडियो भी बनाई है, आप लोग जाकर देख सकते हो। सबसे पहले आपको एक बाल्टी में थोड़ा पानी लेना है, उसमें आपको चौक मिट्टी डालनी है जो हमारे पास पाँच के जी की है। आप चाहे दस या पाँच के जी ले सकते हो। अगर आप दस के जी ले रहे हो तो उसमें आपको आधा लीटर वार्निश और आधा लीटर आपको ऑयल पेंट मिक्स करना है। तो सबसे पहले पानी में हम लोग चौक पाउडर मिक्स करके उसको पानी और चौक पाउडर को अच्छी तरह से मिक्स करना है। इसके बाद ही आपको ऑयल पेंट और वार्निश ऐड करना है। वो भी कैसे ऐड करना है मैं आपको वीडियो में भी बता रहा हूँ, आप वीडियो स्किप मत कीजिएगा दोस्तों, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा तो ही आपको सारी जानकारी मिलेगी। अगर आप काम कर रहे हो या फिर कॉन्ट्रैक्टर हो या फिर कलर काम सीखना चाहते हो या फिर आप पाल्टी हो, अगर आपको पता नहीं कि कलर वाले भाई आपको क्या क्या बना रहे हैं तो आपको कैसे पता चलेगा। इसलिए आपको सारी जानकारी चेक करनी है कि वीडियो किस प्रकार से बनती है। तो सबसे पहले हमारा जब पानी ऐड हो जाए इसके बाद हम लोग वाइट ऑयल पेंट ऐड करेंगे। ये चीज़ें डालने का मतलब ये होता है जो आपकी लापी होगी वो काफ़ी हार्ड बन जाएगी और उसकी पपड़ी बनकर नहीं निकलेगी दोस्तों। कोई कोई कलर वाले क्या करते हैं, सिर्फ पानी से ऐड कर कर उसको बनाकर ऐसे ही भर देते हैं। इसके बाद हम लोग ने वार्निश मिक्स किया है। ये दोनों चीज़ मिक्स करने से आपकी लापी इतनी हार्ड हो जाएगी कि उसमें पपड़ी गिरना नामुमकिन है दोस्तों। पपड़ी आपकी कभी गिरेगी नहीं, वो इतनी हार्ड हो जाती है लापी। हमेशा आपको ध्यान रखना है, जितना आप ज़्यादा ऐड करोगे इतनी आपकी लापी संपूर्ण तरीके से हार्ड होगी। तो चलो अभी हमारी लापी बन चुकी है। तो अब हम लोग लापी अप्लाई करेंगे। तो लापी अप्लाई कैसे करेंगे, आपको दो टूल्स चाहिए, यानी कि दो हमारा पतरा चाहिए, दो या छः इंची और आठ इंची आप ले सकते हो, आपको जो भी परोड़े हो आप छः इंची भी ले सकते हो या फिर आठ इंची भी ले सकते हो। इसके बाद आपको इस तरह से लापी को चढ़ाना है ताकि हमारी जो भी दीवार उबड़ खाबड़ या फिर ख़राब दीवार होगी उस पर अच्छी तरह से लापी हमारी चढ़ जाएगी और दीवार की फिनिशिंग एकदम जीरो नंबर पे आ जाएगी, यानी कि दीवार एकदम से चिकनी बन जाएगी दोस्तों। आप ऐसे ही कलर लगा दोगे तो अगर इतना अच्छा नहीं लगेगा। अगर आप कुछ खर्चा कर रहे हो अच्छे से न्यू प्लास्टर न्यू मकान बनाए तो आप उस पर पुट्टी करके लापी भी कर सकते हो या फिर बिना पुट्टी किए भी लापी कर सकते हो दोस्तों। अगर आपका सीमेंट का प्लास्टर यानी कि ये चौक मिट्टी हमारा सीमेंट का प्लास्टर है दोस्तों, ये सीमेंट के प्लास्टर के ऊपर हम लोग लापी लगा रहे हैं चौक मिट्टी की। तो आप भी देख रहे हो दोस्तों, आपको भी इस प्रकार से लापी लगानी है। आप चाहो तो इसके दो कोट या फिर एक कोट भी लगा दो तो भी चलेगा। अगर आप अच्छे से काम कर रहे हो तो आपको दो कोट अच्छे से लापी लगानी है। सबसे पहले आपको पहला कोट लगाने के बाद कम से कम चार घंटा उसको छोड़ देना है। उसके बाद आपको दूसरा कोट लगाना है। सारी जगह पे आपको लापी अप्लाई करनी है, चारों दीवार पे और सीलिंग पर भी, तभी जाके आपकी फिनिशिंग बढ़िया से होगी।
अगर आप लोगों को दोस्तों कुछ भी पूछना है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई हंड्रेड परसेंट दूंगा। तो हाँ दोस्तों, अब बात करते हैं कि आप कॉन्ट्रैक्टर को क्या रेट पर आप काम दे सकते हो। तो आप ये जितनी भी जानकारी बताई, इतनी जानकारी अगर आपको कॉन्ट्रैक्टर काम पे देगा तो आपसे 10 से 15 रुपये के बीच लेगा, यानी कि आप उसको थोड़ा भाव तोल मोल कर कर बारह तेरह रुपये में आप नक्की कर सकते हो। तो जैसे कि हमारा बारह तेरह रुपये में नक्की हुआ तो एक रूम की आप नाप निकालोगे तो साढ़े चार सौ पाँच सौ फीट होगा, तो पाँच सौ फीट का छः सौ रुपया, छः हज़ार रुपया होगा आपकी मजदूरी मजदूरी। अगर आप उसको माल के हिसाब से दोगे तो भी कितना होगा ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों मेरी लापी आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, मैंने पहले ऊपर लापी लगाई फिर नीचे लगाई, थोड़ी दीवार बाकी है, आप लोग देख सकते हो कितनी फिनिशिंग इसमें बन गई है। जो भी खड्डे खड्डे थे वो सारे हमारे खड्डे चले जाएंगे। इसके बाद हम लोग लापी जैसे ही आपकी दो कोट हो जाएगी, इसके बाद इसको आपको 220 नंबर का वाटर पेपर यानी कि सैंड पेपर हमारा 220 नंबर का लेकर आपको हल्के हल्के सारी लापी पर लगाना है, ताकि दीवार आपकी और भी फिनिशिंग और भी क्लियर हो जाएगी। दोस्तों अभी देख रहे हो, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि मैंने कहाँ कहाँ पे लापी लगाई है। ऊपर की ओर सारी जगह पर लापी लगा दी है, नीचे की ओर बाकी है जो मैं अभी लापी लगाऊंगा। उसके बाद हम लोग सैंड पेपर मारेंगे और उसके ऊपर हम लोग कलर लगाएंगे। अभी हमारी लापी भरकर कंप्लीट हो गई है। अब हम लोग जो ये आप लोग कहीं कहीं पे देख रहे हो ख़राब दिख रहा है, उस पर हम लोग ये सैंड पेपर मारेंगे। यही हमारा वाटर पेपर है जो आपको 220 नंबर का दे लेना है। देख सकते हो इस प्रकार से लापी में कहीं कहीं छूट जाता है, तो आपको हल्के हाथों से वाटर पेपर अच्छे से लगाना है ताकि आपकी दीवार की फिनिशिंग एक नंबर बन जाएगी और आप कलर लगाओगे तो अच्छे से लगेगा। तो दोस्तों मैंने सीलिंग पे वाइट कलर लगाया है, आप लोग देख सकते हो मैंने वाइट के तीन तीन कोट लगा दिए। अब इसके ऊपर मैं नीचे दीवार का कलर लगाऊंगा। तो दीवार का कलर कैसे लगा रहा है मैं आपको दिखा रहूँगा। अगर सीलिंग का मार के दिखाऊंगा तो कुछ वीडियो ज़्यादा ही लंबी हो जाएंगी और कौन सा कलर कोड मारा है ये भी मैं आपको वीडियो में आगे दिखा दूंगा दोस्तों। तो मैंने इस पर दीवार पर क्रीम कलर लगाया है, एक बेडरूम है और एक आगे छोटी सी बैठक है, तो दो सभी जगह पर मैंने क्रीम कलर लगाया है। फिर दोनों बेडरूम में मैंने एक एक दीवार को डार्क किया है। कौन सी डार्क दीवार की ये भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा, तो आप वीडियो में बने रहिए। तो सबसे पहले आपको ब्रश लगाना है, ब्रश से आपको माल अच्छी तरह से छोड़ देना है दीवार पर। उसके बाद आपको पंचिंग रोल हमारा आता है छः इंची वाला, वो रोल आपको लगाते जाना है। अकेला आदमी भी इसको लगा सकता है ताकि दीवार की फिनिशिंग मस्त बन जाए। तो दोस्तों आप इसको विथ मटेरियल कितना कॉस्ट पर दे सकते हो।
तो आपको कॉन्ट्रैक्टर है वो जो आपको विथ मटेरियल जैसे कि प्राइमर, लापी, उसके ऊपर प्लास्टिक पेंट या फिर कोई भी लग्जरी पेंट, तो वो आपसे कम से कम पच्चीस रुपया विथ मटेरियल चार्ज करेगा दोस्तों। तो अगर आपका 500 फीट का बेडरूम है तो आप लोग जोड़ सकते हो कि आपको कितना खर्चा आएगा। पर आपको ये सारा काम होगा और सारा काफ़ी खूबसूरत तरीके होगा। अगर आपका अच्छे से न्यू बंगला है तो आपको इसी प्रकार से काम करना है दोस्तों। अगर आप चाहो तो डायरेक्ट भी लगा सकते हो, पर उसमें इतनी मज़ा नहीं और उसमें इतना फिनिशिंग भी नहीं। तो फाइनली हमारा रूम और आगे की बैठक कंप्लीट हो गई है। आप लोग देख सकते हो सामने हमने ऑरेंज कलर लगाया है जो भी काफ़ी खूबसूरत लग रहा है दोस्तों। आप लोग देख सकते हो तीन दीवार क्रीम की है, सेम टू सेम हमने बेडरूम में इसी प्रकार से किया है। तीन दीवार हमने बेडरूम में भी क्रीम की है और एक दीवार उसमें भी डार्क की है। तो चलो देखते हैं कौन सी वाली डार्क की है दीवार। आप लोग देख सकते हो तीनों दीवार लाइट क्रीम की है और सामने की हमारी जो एक दीवार है वो हमने डार्क बनाई है दोस्तों। तो इसी प्रकार से खूबसूरत कलर आप भी कर सकते हो दोस्तों। और अगर कोई कलर वाले भाई सीखना चाहते हैं तो सीख भी सकते हैं मेरी चैनल पर। तो दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe ज़रूर से कीजिए। और मैं गुजरात के राजकोट शहर से हूँ। अगर आपको वहाँ पर भी कोई किसी भी प्रकार का कामकाज है तो आप मुझे कमेंट में अपना नंबर और एड्रेस छोड़ सकते हैं, मैं आपको कॉल करूँगा। तो मिलते हैं ऐसी दूसरी वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए गुड बाय।